मैं एम्बेसी के काम से बाहर जा रहा हूँ।
कहाँ?
कोची।
नो पॉज नो हेजिटेशन, मतलब सच बोल रहे हो।
या फिर झूठ बोलने में माहिर हो गया हूँ।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल AKB media में एक बार फिर से। आज के इस वीडियो में बात करेंगे सुपरस्टार Akshay Kumar के फिल्म bell Bottom के शुरुआती पाँच दिनों के world wide box office collection के बारे में और आपको बताएंगे bell Bottom फिल्म ने अब तक हिंदुस्तान में कितनी कमाई की और फिल्म का ओवरसीज कलेक्शन क्या रहा। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा video.
Bell bottoms, go, go, bell bottoms, go, bell bottoms, go, go, bell bottoms.
Akshay Kumar और वाणी कपूर की फिल्म bell Bottom जबरदस्त धूम मचा रही है। बड़े अरसे बाद कोई फिल्म थिएटर में रिलीज हुई है और सभी की नज़र इस फिल्म की कमाई पर लगी हुई है। फिल्म box Office पर काफ़ी अच्छा कमाल कर रही है। फिल्म ने वीकेंड पर यानी कि चौथे दिन भी काफ़ी बढ़िया कमाई की है। बॉक्स ऑफिस इंडिया के अनुमान के मुताबिक अक्षय की फिल्म ने चौथे दिन करीब चार करोड़ अस्सी लाख रुपए कमाए हैं। इस लिहाज से फिल्म ने बहुत शानदार कमाई कर रही है। आपको बता दें दोस्तों, Akshay Kumar की फिल्म bell Bottom ने चार करोड़ रुपए की ओपनिंग ली थी। वहीं वीकेंड पर फिल्म की कमाई में काफ़ी अच्छा इजाफा भी हुआ है। जहां शनिवार को फिल्म ने तीन करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई की थी, वहीं रविवार को चार करोड़ अस्सी लाख रुपए की कमाई की, जो कोरोना काल के हिसाब से काफ़ी अच्छी कमाई मानी जा रही है। पिछले चार दिनों में bell Bottom फिल्म ने लगभग पंद्रह करोड़ दस लाख रुपए की कमाई कर ली है। इस लिहाज से फिल्म ने उम्मीद से ज़्यादा कमाई की है। लेकिन बात करें कि फिल्म ने पाँचवें दिन कितनी कमाई की, तो दोस्तों आपको बता दें कि पाँचवें दिन फिल्म ने लगभग दो करोड़ रुपए कमाए हैं। इसी के साथ bell Bottom फिल्म ने शुरुआती पाँच दिनों में इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया है सत्रह करोड़ दस लाख रुपए का और इंडिया ग्रोस कलेक्शन हुआ है छब्बीस करोड़ रुपए। वहीं bell bottom film overseas market में भी काफ़ी अच्छी खासी कमाई करने में कामयाब रही और bell Bottom फिल्म ने अभी तक विदेशी मार्केट से सात करोड़ तीस लाख रुपए कमा लिए हैं। इसी के साथ bell Bottom फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन तैंतीस करोड़ तीस लाख रुपए हो चुका है। अब देखना यह है कि फिल्म फाइनल कमाई कितनी कर पाती है। क्या ये फिल्म पचास करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर पाएगी या नहीं? आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।